नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो TEACHER TRANSFER के संबंध में डिपार्टमेंट की तरफ से आज दो लेटर जारी किए गए हैं। एक लेटर को रिवाइज़ करके जारी किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो दोनों लेटर हैं वो जो रिवाइज लेटर है और जो पहली लेटर है उसमें क्या डिफरेंस है। तो जो भी TEACHER TRANSFER करवाना चाहते हैं STATION CHOICE के लिए, जो स्पेशल चांस लेना चाहते हैं, वो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो लेटर्स हैं वो चेंज हो गई है अब, तो जो समय है वो भी कम है। तो अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आप जल्द से जल्द STATION CHOICE जो है वो कर सकते हैं। तो क्या लेटर है, क्या जो चेंज की गई है, तो जो भी अध्यापक हैं वो चाहे वो टीचिंग में है या नॉन टीचिंग में है या वो स्पेशल केस वाले हैं, तो सभी के लिए जो लेटर है वो कन्फ्यूज़न वाली हो चुकी है। तो चलिए सबसे पहले मैं बात करूंगा जो लेटर रिवाइज़ करके आई है उसके बारे में पहले बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तेरह जून को ये जो लेटर है वो रिवाइज़ होकर आई है। तो इसमें फर्स्ट सेकंड पॉइंट में पुराने लेटर्स के रेफरेंस दिए गए हैं। थर्ड पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पर सैंतीस सौ चार, तेईस सौ बानवे, पैंतीस बयासी, आठ सौ तिहत्तर, तिरवंजा जो टीचर्स हैं उनका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट नहीं था, टू ईयर की कंडीशन थी, वो उसको छोड़ देते हुए उनको तीन सौ से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स वाले स्कूल हैं वहाँ पर अप्लाई करने के लिए एक स्पेशल चांस दिया गया था। तो पहले जो चांस दिया गया था वो विद इन डिस्ट्रिक्ट दिया गया था। तो अभी आप फोर्थ पॉइंट में दे सकते हैं कि इन टीचर्स की तरफ से चार छः से लेकर पाँच छः तक डाटा अपना अप्रूव करने के लिए डी डी ओ की तरफ से वेरीफाई करने के लिए दिया गया था छः सात जून तक। तो उसके बाद उनकी तरफ से अप्लाई करवाया गया था। तो जिन टीचर्स का डी डी ओ की तरफ से डाटा अप्रूव कर दिया गया है, अब वो इंटर डिस्ट्रिक्ट मतलब कि अपने डिस्ट्रिक्ट से किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाना चाहते हैं ट्रांसफ़र करवा के, तो उनके लिए अब मौका दिया गया है। तो मौका जो है बहुत ही कम है, क्योंकि तेरह को ही लेटर जारी की गई है और जो टाइम है वो भी शाम को पाँच बजे तक दिया गया है। तो इसलिए जो भी इन कैटेगरी के टीचर्स हैं वो आते हैं तो वो तेरह जून को शाम को पाँच बजे तक ट्रांसफ़र के लिए स्टेशन जो है जो वो कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो पहले लेटर जारी किया गया था, तो क्योंकि सारे सभी जो टीचर्स हैं वो कन्फ्यूज़ हैं, बार बार लॉगिन कर रहे थे, तो उनको जो STATION CHOICE है वो ऑप्शन नहीं मिल रही थी। तो यहाँ पर जो लेटर है वो बारह जून को जारी किया गया था, बट आज तेरह जून को ही ये जो लेटर है वो सर्कुलेट हुआ है। फर्स्ट पॉइंट में पिछले लेटर्स का रेफरेंस है, सेकंड पॉइंट में वही सैंतीस सौ चार, तेईस सौ बानवे, आठ सौ तिहत्तर, तिरवंजा डी पी जो टीचर है उनको दो साल की कंडीशन और प्रोबेशन पीरियड में छूट देते हुए उनको चार छः, सॉरी, चार पाँच जून को अपडेट करने के लिए कहा गया था। बाद में छः सात के लिए उनका जो डाटा था वो वेरीफाई करवाया गया डी डी ओ की तरफ से। उसके बाद उनकी तरफ से जो ज़िले के अंदर ट्रांसफ़र करवाने के लिए मौका दिया गया था। बट उसके बाद अगर मैं थर्ड पॉइंट की बात करूं तो यहाँ पर जो भी अदर टीचर्स हैं सैंतीस सौ चार, तेईस सौ बानवे स्पेशल केस वालों के अलावा जो टीचर्स हैं उनकी तरफ से भी एक बार उनको चांस दिया जाना है ज़िले के अंदर और ज़िले के बाहर। तो ये लेटर जो है वो उनके लिए थी। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो अध्यापक कंप्यूटर फैकल्टी नॉन टीचिंग है, जिन्होंने बदली के लिए अप्लाई करना है, उनका डाटा वेरीफाई हो चुका है। वो ज़िले के अंदर या ज़िले से बाहर बदली करवाना चाहते हैं, वो तेरह जून और चौदह जून को पाँच बजे तक स्टेशन चॉइस कर सकते हैं। तो पहले ये लेटर जारी हुआ था, तो सभी इस कैटेगरी में जो टीचर आते हैं वो लॉगिन कर रहे थे, बट क्योंकि दूसरी जो लेटर है आई है उसके अकॉर्डिंग जो स्पेशल चांस वाले हैं उनको ही मौका दिया गया है, तो उनके लिए स्टेशन चॉइस है उनको ही शो होगी, अदर टीचर्स को नहीं होगी। तो इसलिए जो भी अध्यापक कंप्यूटर फैकल्टी या नॉन टीचिंग हैं जिन्होंने स्पेशल चांस लेना है ज़िले के अंदर ज़िले से बाहर, वो भी बार बार लॉगिन कर रहे थे, बट वहाँ पर उनको आपने भी देखा होगा नॉट एलिजिबल शो हो रहा है। तो अब जब सैंतीस सौ चार या स्पेशल चांस वाले जितने भी टीचर्स हैं उनका अब विद इन डिस्ट्रिक्ट और ज़िले के बाहर दोनों प्रोसेस ख़त्म हो गया है। अब उनके बाद जो है वो बाकी टीचर्स को मौका मिलेगा। तो मुझे लगता है ये जो लेटर है अब दोबारा से जारी होगी, डेट चेंज करके दोबारा जारी होगी और दोबारा से चांस दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि एक दो दिन बाद ही जो अदर टीचर्स की तरफ से डाटा ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करवाया जाएगा। तो जैसे ही हमें कोई लेटर जारी होगी हमें पता चलेगा तो हम आपको वीडियो के जरिए अपडेट कर देंगे। तो फिलहाल अभी आप बार बार लॉगिन ना करिए, अगर अदर कैटेगरी के टीचर्स हैं तो ये सिर्फ स्पेशल चांस वाले जो टीचर्स हैं उनके लिए ही है। अगर आप अप्लाई करेंगे, लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपको नोट एलिजिबल ही शो होगा। तो जल्द ही मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।